Hey guys, welcome back to my channel. I hope you guys are doing super great. तो हमने लास्ट वीडियो में Axios के बारे में देखा था, उसके साथ में ही हमने Get Request के बारे में देखा था कि हम Axios में किस तरीके से Get Request को कॉल कर सकते हैं। तो आज हम देखने वाले पोस्ट रिक्वेस्ट के बारे में। जब भी हमें अपना कुछ डेटा बैकएंड में हमें सर्वर में पोस्ट करना होता है, बैकएंड में सेंड करना होता है, तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो आज हम बिना टाइम वेस्ट किए सीधे एग्जाम्पल के साथ स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं एसआरसी के अंदर एक नई फाइल बना लेती हूँ जिसका नाम मैं लिख देती हूँ, um, Axios post dot J S and ये फाइल हमारी क्रिएट हो गई है। एंड अब आर एफ सी ई जो हमारा एक्सटेंशन होता है उसके थ्रू मैंने यहाँ पर फंक्शन कंपोनेंट में इस फाइल को कन्वर्ट कर लिया है। एंड ऑब्वियस सी बात है, फंक्शन कंपोनेंट है, इट मीन्स हम hooks का यूज़ करेंगे। एंड नाउ हमें क्या करना है, डेटा पोस्ट करना है, हमें पोस्ट api कॉल करना है। इट मीन्स हमें कुछ डेटा हमारे पास ऐसा होना चाहिए जो हम सेंड कर सके। एंड यूजुअली ये वाली कंडीशन कब आती है, जब हमारे पास कोई फॉर्म्स होते हैं जिसमें हम यूजर से डेटा कलेक्ट करते हैं और,
और उसे अपने बैकएंड में या फिर सर्वर हम कह सकते हैं उसमें सेव कराते हैं। तो
अ, यहाँ पर मैं एक फॉर्म क्रिएट कर लेती हूँ। फॉर्म आई होप आप लोगों को पता होगा कि React में किस तरीके से हम फॉर्म हैंडलिंग करते हैं। जिन्हें नहीं पता है, मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना के रखा है, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो फॉर्म बना रहे हैं हम, तो उसके लिए मैं सबसे पहले लेबल टैग जो होता है वो डाल देती हूँ और यहाँ पे मैं डाल देती हूँ फर्स्ट नेम एंड, uh, उसके बाद मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक input tag. And input tag में हमारा क्या होगा, टाइप मैं दे देती हूँ टेक्स्ट। टेक्स्ट क्यों, क्योंकि हम नेम एंटर कराने वाले हैं। एंड साथ में ही मैं यहाँ पर एक बी आर टैग डाल देती हूँ जिससे मेरी लाइन यहाँ पर ब्रेक हो जाए। एंड सिमिलरली मैं यहाँ पर कॉपी कर लेती हूँ दोनों लाइंस को and, uh, I paste it here. And first name को चेंज कर देते हैं लास्ट नेम में एंड इसका टाइप भी टेक्स्ट ही रहेगा। ओके, तो हम पहले देख लेते हैं कि ये जो चीज़ हमने लिखी है इनपुट टैग्स वो हमारे ब्राउज़र में डिस्प्ले हो रहे हैं या नहीं। तो उसके लिए मुझे अपने कंपोनेंट को ऐप डॉट जे एस में कॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं कॉल कर लेती हूँ अपने कंपोनेंट को, that is, um, Axios, sorry, Axios post, right. तो यहाँ पर मैंने कंपोनेंट को कॉल कर लिया, इसको सेव कर लिया है एंड अभी हम चलते हैं यहाँ। ओके परफेक्ट, हमारा फर्स्ट नेम शो हो रहा है, हमारा लास्ट नेम शो हो रहा है। अब, अब हमें क्या करना है, हमें अपने इनपुट टैग्स में वैल्यूज को रिसीव करना है। इट मीन्स यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले तो हम नेम एक कंपोनेंट दे देते हैं। नेम मैं दे देती हूँ एफ नेम एंड, uh, यहाँ पर मैं नेम दे देती हूँ L name, that is for last name I guess, और I give last name, it's better. And obviously बात है हमें अपनी वैल्यूज़ जो है वो स्टोर करानी पड़ेगी किसी वेरिएबल में। तो सबसे पहले मैं क्या कर लेती हूँ, वेरिएबल्स क्रिएट कर लेती हूँ। कांस्टेंट मैं बना लेती हूँ डेटा नाम का, जो कि होगा मेरा एक ऑब्जेक्ट जिसमें मैं बना रही हूँ नेम, जिसकी इनिशियल वैल्यू होगी एम्प्टी, और उसके बाद okay I give it as F name and इसको मैं दे देती हूँ last name, sorry last name, जिसकी इनिशियल वैल्यू होगी एम्प्टी। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इनिशियल वैल्यूज पहले दे देती हूँ। तो यहाँ पर मैं वैल्यू दे देती हूँ data dot F name and यहाँ पर मैं वैल्यू दे देती हूँ data dot
Last name.
And now हमें अ, अपने इस डेटा को यूज स्टेट में सेट करना है, तो मैं डाल देती हूँ कांस्टेंट, इसका नाम मैं दे देती हूँ इनपुट डेटा एंड इसको दे देती हूँ set input data, sorry input data equals to होगा हमारा क्या, यूज स्टेट। एंड इस यूज स्टेट में मैं क्या करूँगी, जो इनपुट डेटा है उसमें डेटा को, डेटा की जो वैल्यूज है उससे इनिशियलाइज कर दूँगी and I will save it. And now what exactly I need to do, I need to provide the on change method कि जब भी इन वैल्यूज में कुछ भी चेंज हो तो हमारा एक इवेंट जो है वो कॉल हो। तो I will say handle data and similarly here also I say I want on change, I need to call handle data. And uh, अगर हमने यहाँ पर डिक्लेयर किया है तो हमें इसको डिफाइन करना पड़ेगा। तो कांस्टेंट हैंडल डेटा, um, इसको मैं लिख रही हूँ एक एरो फंक्शन की तरह। अब इसमें हम क्या करेंगे, जब भी कोई यूजर, इसको मैं सेव कर लेती हूँ, जब भी कोई यूजर यहाँ पर वैल्यूज को इनपुट करेगा तो मुझे क्या चाहिए, जो भी वैल्यूज इनपुट होंगी मैं उसको सेट करवा दूँ इनपुट डेटा की करंट वैल्यूज। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यूज स्टेट का जो फंक्शन है सेट इनपुट डेटा का यूज करना पड़ेगा। एंड सेट इनपुट डेटा में मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो मैं बोल दूंगी कि यार जो भी इनपुट डेटा है उसको वैसे का वैसा रखो एंड जो भी हमारी ई डॉट टारगेट डॉट नेम है उसको एज अ की लो और उसमें वैल्यू सेट कर दो E dot target dot value की, दैट्स इट। ओके, तो यहाँ तक की चीज़ें तो हमें बहुत अच्छे से आती थी। हमने अभी जस्ट बिल्डअप क्रिएट किया है, हमने डेटा क्रिएट किया है, जो डेटा हमें अपने पोस्ट api में सेंड करना है। अब वो सेंड कैसे होगा उसके लिए मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले तो एक बटन बना लेती हूँ। यहाँ पे बटन बना देती हूँ जिसका नाम मैं रख देती हूँ सबमिट। तो I guess यहाँ पे मुझे बटन शो हो रही होगी। अब मुझे चाहिए कि जो भी यूज़र यहाँ पर डेटा इनपुट करे और क्लिक करे सबमिट बटन में तो मेरा api कॉल हो और उस api कॉल में जो भी डेटा मैं यहाँ पे फिल कर रही हूँ वो मेरा बैकएंड में सेव हो जाए, उस api के थ्रू मैं उस डेटा को सेंड कर दूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, सबसे पहले तो मैं एक इवेंट हैंडलर डाल दूँगी कि भैया जब भी कभी ऑन क्लिक बटन पे कोई क्लिक कर रहा है तो आप हैंडल कर लो सबमिट। ठीक है, हैंडल सबमिट नाम का एक फंक्शन मैंने यहाँ पे बना दिया, I mean declare कर दिया। तो अब मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, इसे डिफाइन करना पड़ेगा। अरे यार कॉपी नहीं हुआ था ये, इसे कॉपी कर लेते हैं, इसे यहाँ पेस्ट कर लेते हैं। एंड now यहाँ पर मैं इवेंट का ई डाल देती हूँ एंड यस। तो सबसे पहले क्या करना है, जैसे ही कोई यूज़र सबमिट बटन पे क्लिक करे तो सबसे पहले मुझे क्या लिखना पड़ेगा, E dot prevent default. And I guess आप लोगों को ये पता हो कि डिफ़ॉल्ट बिहेवियर को प्रिवेंट करने के लिए हम ये लिखते हैं, अदरवाइज हमारा जो पेज है वो रीलोड होगा। एंड now ये तो लिख लिया हमने ई डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट। अब क्या करना है, मुझे api कॉल करना है। अप, अपने इस डेटा को क्या करना है, सेंड करना है, अपने इस इनपुट डेटा को इस api कॉल के साथ सेंड करना है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, Axios को इंपोर्ट करना है। तो Axios मैंने जैसे ही टाइप किया है, Axios फ्रॉम Axios हमारा इंपोर्ट हो गया है। Axios डॉट पोस्ट कर रही हूँ मैं। पोस्ट क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मुझे डेटा को पोस्ट करना है, मुझे ये जो मैंने डेटा कलेक्ट किया है उसको बैकएंड में पोस्ट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले तो जो हमने कल api का यूज़ किया था, मैं इसी api का यूज़ कर रही हूँ और इस api में अपना डेटा को पोस्ट करवा रही हूँ। तो मैं यहाँ पर अपनी api लिख देती हूँ। साथ में मुझे क्या करना है, अपने जिस भी डेटा को पोस्ट कराना है उस डेटा को मैं कमा के बाद सेकेंड पैरामीटर में दे देती हूँ। तो मुझे क्या पोस्ट कराना है, इनपुट डेटा। अब यहाँ पर जिन्होंने भी मेरा Axios डॉट Get Request वाला वीडियो देखा है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इजी होगा। गेट api को कॉल करते, api को कॉल करते थे क्योंकि हमें डेटा चाहिए होता था। पोस्ट का सिंटेक्स भी जस्ट सेम है गेट, गेट api जैसा, बस डिफरेंस ये है कि इसमें api के साथ हम सेकंड पैरामीटर देते हैं जो है वो डेटा जो डेटा हमें इस api में सेंड करवाना है।
उसके बाद अब मैंने आप लोगों को बताया था कि जो Axios होता है वो हमारा प्रॉमिस के कॉन्सेप्ट पे बना है। इट मीन्स हम यहाँ पे डॉट देन कर सकते हैं। ये डॉट देन क्या है, एक एरो फंक्शन होता है। यहाँ पर मैं रेस्पॉन्स देख सकती हूँ कि यार जो मैंने सेंड किया है डेटा वो हमारा डेटा एक्चुअली में सेंड हो भी रहा है या नहीं, तो मैं इसको कंसोल डॉट लॉग करा के रेस्पॉन्स लिख देती हूँ। तो I guess हमारा अभी का काम यहाँ पर ख़त्म हो गया है। हम क्या करते हैं, हम चलते हैं सीधे अपने ब्राउज़र में और देखते हैं कि ये सारा जो कोड हमने लिखा है वो एक्चुअली वर्क कर रहा है या नहीं। तो ओके, हम आ गए अपने ब्राउज़र में। इसको मैं एक बार रीलोड कर लेती हूँ पेज को एंड इंस्पेक्ट अपना ओपन कर लेती हूँ। ओके, तो अभी हम आ गए अपने ब्राउज़र पे। मैं फर्स्ट नेम डाल देती हूँ Yoshita, कि first name is not even, I am not able to type it. Why? What is the issue? Let me check. Uh, one minute. Okay, I've written data yaar. Just, uh, just give me a minute. I need to give it as input data. Sorry guys, my mistake. I'm really sorry. Uh, let me save it. And now, yes, if I try it now, it will work. So now if I type it as Yoshita and if I give it as Jain and if I click on submit, आप लोग ध्यान रखना, आप लोगों को यहाँ पर देखना है, अ, डेव टूल में कि कंसोल में क्या आ रहा है और नेटवर्क टैब में क्या हमारा api कॉल हो रहा है या नहीं। तो मैंने यहाँ पे सबमिट पे क्लिक किया। जैसे ही मैंने सबमिट पे क्लिक किया तो कंसोल तो ठीक है, हम चलते हैं पहले नेटवर्क टैब में। आई गेस नेटवर्क टैब, हाँ, तो आप देख सकते हैं नेटवर्क टैब में हमारा
हमारा जो यूज़र api है वो कॉल हो रहा है। इनफैक्ट अगर हम कंसोल में चलकर देखें।
तो आप देख सकते हैं हमारा api कॉल हो रहा है। साथ में ही जो हमने डेटा सेंड किया है F name equals to Yoshita, last name equals to Jain, वो भी हमारा इस api के साथ सेंड हो रहा है। तो यही हमारा सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, हम किस तरीके से पोस्ट api कॉल करते हैं अपने React के अंदर with the help of Axios। काफ़ी ज़्यादा सिंपल था ये। सो आई होप आपको ये समझ आया होगा। And so I think that is all for this video guys. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बट उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो please like the video and also यदि आप इस चैनल से थोड़ा भी कुछ सीख रहे हैं तो like the video and also comment your genuine feedback. Thank you guys.